नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपका ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज मैं इंडियन मैथोलॉजी के ऊपर एक उनमें से एक स्टोरी लेकर आया हूं जो कि बहुत ही अच्छी लगी मुझे, तो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। translation तो हम करते ही करते हैं, साथ ही साथ हमें बहुत ही अच्छी अच्छी स्टोरीज के अलावा मोरल भी हमें सीखने को मिलता है। तो भाई सब काम एक साथ हो जाते हैं तो इसमें बुराई क्या है, बहुत अच्छी बात है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसे जूम कर देता हूं ताकि आपको अच्छे से क्लियर दिख पाए नए नए वर्ड्स कौन कौन से हैं और इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है और कहानी आपको कितनी अच्छी लगी, वो सब लास्ट में आपको कमेंट करना भूल जाते हैं, जरूर कमेंट किया करें, मुझे उससे मोटिवेशन मिलता है। आप लोग लाइक करते हैं, बस सिर्फ लाइक लाइक कर देते हैं, उससे मोटिवेट हो जाता हूँ। और ऐसे लगता है भाई जैसे बीस हज़ार लोग देखे हैं, पाँच सौ लोग बस लाइक किए तो लगता है कि बाकी लोगों को पसंद आया ही नहीं है, जबकि ऐसे नहीं होता है, आप लोगों को पसंद आता है लेकिन लाइक करना भूल जाते हैं। तो प्लीज़ लाइक कर देंगे तो थोड़ा सा अच्छा लगता है और कुछ नहीं है, ठीक है। चलिए तो इसे जूम करके दिखाता हूँ आपको, इतना जूम काफ़ी रहेगा। अब सबसे पहले देखते हैं हम इसका टाइटल क्या है स्टोरी का, तो हम देख लेते हैं टाइटल। इसका टाइटल है देखिए द ग्रेट सेक्रीफाइस, ठीक है। सेक्रीफाइस मतलब क्या होता है? सेक्रीफाइस मतलब होता है त्याग, ठीक है। ग्रेट यानी महान, महान त्याग, ठीक है। त्याग करना, सेक्रीफाइस करना, उसे हम त्याग कहते हैं, ठीक है। सेक्रीफाइस आपसे भी पता है। अब देखते हैं यहाँ पे एक डव है, कबूतर, और ये आपका एक ईगल है, बाज। तो दोनों देखते हैं इसमें स्टोरी क्या है और राजा है ये, तो आखिर स्टोरी क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग है। तो देखते हैं, यहाँ से translation स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सेंटेंस देखते हैं, तो यहाँ पे देखिए, Shibirana was a great king, Shibirana एक महान राजा थे, ठीक है, क्लियर हो गया। He was famous for his truthfulness, वह प्रसिद्ध थे, ठीक है। फेमस यानी प्रसिद्ध होना, ठीक है, प्रसिद्ध थे। फॉर यानी के लिए, हिज यानी उसके, ट्रूथफुलनेस इसका मतलब होता है सत्यनिष्ठा, सच्चाई, ठीक है, अपनी सच्चाई के लिए वो प्रसिद्ध थे। जस्टिस न्याय, एंड और कीपिंग हिज वर्ड, ठीक है, कीपिंग यानी रखना, हिज यानी अपना या फिर उसके, वर्ड यानी होता है शब्द, यानी अपने शब्दों को रखना। तो अब कीपिंग द हिज वर्ड का मतलब क्या होगा, ऐसे तो नहीं बोलेंगे अपने शब्दों को रखने के लिए वो थे, तो उसे हम क्या बोल सकते हैं कि अपनी बातों पर कायम रखना, अपने बातों पर कायम रहना, या अपनी अपना वचन रखना, जो वचन दिया उस पर कायम रहना, उसे हम कीपिंग हिज वर्ड ऐसे बोलेंगे, ठीक है। बहुत सारे केवल ट्रांसलेट नहीं करना, उसकी और मीनिंग भी हम उसे निकाल सकते हैं, समझ सकते हैं। ऐसे जरूरी नहीं कि लिखा है बिल्कुल वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करें, ऐसे जरूरी नहीं होता है, हम उससे मीनिंग निकाल सकते हैं। तो यहाँ तक क्लियर हो गया क्या क्या चीज़ के लिए वो फेमस थे, है ना, सत्यवादिता के लिए, सत्यनिष्ठा के लिए, अपने न्याय के लिए और अपने बात को रखना यानी अपने बात पर कायम रखने के लिए वो प्रसिद्ध थे। अब क्या हुआ फिर देखते हैं।
वन डे, एक दिन, द गॉड्स यानी देवताओं ने, गॉड्स यानी गॉड यानी देवता, गॉड्स यानी देवताओं, बहुत सारे देवता हैं, डिसाइडेड यानी निर्णय लिया, ठीक है, फैसला लेना जिसे कहते हैं, to test him, to test यानी परीक्षा लेने की, हिम यानी उसकी, उसकी परीक्षा लेने का निर्णय लिया कि चलो भाई इस राजा का हम परीक्षा लेते हैं, इतना ज़्यादा फेमस है तो वाकई में सही है कि नहीं। वंस, एक बार, the king saw an eagle chasing a dove, ठीक है, तो राजा ने देखा, सॉ यानी देखा, सी का पास्ट टेंस सॉ, एन ईगल एक, ठीक है, एन का यूज क्योंकि आपसे पता है ईगल, क्योंकि ई, ई ध्वनि निकल रहा है यहाँ पे, तो आ, आ, ई, उ ऐसे ध्वनि निकलता है ना, जो आपका हिंदी में जैसा बोलते हैं स्वर, तो वॉल जिसे कहते हैं, तो ऐसे ध्वनि निकलता है, तो हम वहां पे एन का यूज करते हैं। तो देखिए एन ईगल, ई से शुरू हो रहा है, ठीक है। तो एक बाज को देखा, चेसिंग अ डव, चेसिंग, ठीक है, और क्या कर रहा था, चेस कर रहा था, यानी चेस करना यानी पीछा करना, ठीक है, पीछा कर रहा था। अ डव, एक डव यानी कबूतर, यानी एक राजा ने एक, अ, बाज को कबूतर का पीछा करते हुए देखा, ठीक है, सॉ ने देखा। फिर क्या हुआ देखिए, the dove was frantically looking for a place, ठीक है, तो द डव यानी जो कबूतर, वॉज था, क्या था, फ्रेंटिकली, फ्रेंटिकली मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, बोलते हैं ना पागलपना से, व्यग्रता से, थोड़ा सा डरा हुआ, उसे हम फ्रेंटिकली बोलते हैं। देख रहा था, लुकिंग यानी देख रहा था, वॉज के साथ देखिए यहाँ पे आईएनजी फॉर्म हुआ, तो वो क्या व्यग्रता से देख रहा था, डर के मारे देख रहा था, ऐसे बोल सकते हैं, पागलपने से देख रहा था। क्या देख रहा था, फॉर अ प्लेस यानी एक जगह, ठीक है, एक जगह के लिए देख रहा था कि मुझे एक स्थान मिल जाए, प्लेस यानी जगह, टू हाइड छिपने के लिए, ठीक है, डर के वो छिपने की जगह देख रहा था, भाई बाज से कैसे बचूं मैं। और फिर क्या हुआ देखिए, एंड और came and settle in the king's lap, came आया, ठीक, कहाँ आया, एंड और सेटल, सेटल यानी होता है बस जाना, ठहर जाना, रुक जाना, स्थिर हो जाना, उसे सेटल बोलते हैं। और रुक गया in the king's lap, in यानी में, द किंग्स अपोस्ट्रोफी लगा, काकी के यानी राजा के, लैप यानी होता है गोदी, ठीक है, लैप राजा के गोद में। जैसे लैप, अब लैप का सबसे अच्छा एग्जांपल क्या होता है, लैपटॉप, ठीक है, लैपटॉप बोलते हैं ना, लैप यानी आपकी गोद में, टॉप यानी उसके ऊपर, तो अपने गोद के ऊपर जिस पर रख के हम काम कर सके, तो भाई लैपटॉप आपसे पता है गोद के ऊपर रख के आप ऐसे ऐसे काम, भले आप टेबल में रखते हो, लेकिन एक्चुअली बना वैसे ही कि आप कहीं भी चेयर में बैठे हो, कहीं भी ऑफिस में आपके पास कुछ साधन नहीं है, कंप्यूटर तो आप ले आ सकते नहीं हो, तो लैपटॉप इसलिए बना है, आप गोद पे रखिए और सीधा आप काम करना शुरू कर दिए। तो लैपटॉप हम सुने तो हैं, लेकिन मतलब बहुत से लोगों को आज पता चला कि लैपटॉप का एक्चुअल मीनिंग आखिर ऐसे क्यों है, ठीक है, गोद में रख के काम करना, गोद के ऊपर रखना। तो राजा के गोद पे क्या हो गया, ठहर गया। फिर क्या हुआ देखिए, द डव सेड, ठीक है, तो कबूतर ने कहा, अब राजा से क्या कह रहे देखिए, ओ किंग, हे राजा, प्लीज सेव माई लाइफ, कृपया, सेव यानी बचाओ, माई लाइफ यानी मेरा जीवन, कृपया मेरा, मेरी जीवन बचाओ, मेरा जान बचाओ, मेरी जान बचाओ।
The king had taken a vow, ठीक है, तो राजा ने क्या किया, हैड टेकन, हैड और टेक का थर्ड फॉर्म टेकन, तो हैड के साथ थर्ड फॉर्म यूज होता है, तो पास्ट परफेक्ट है जहां पे लिया, दिया, चुका, चुके, इस प्रकार से यूज होता है। तो क्या होगा, राजा ने शपथ लिया था, ठीक है, लिया था, दिया था। The king had taken a vow, तो ये वॉव मतलब क्या होता है, वॉव का मतलब होता है शपथ लेना, प्रण लेना, कसम लेना, ठीक है। तो राजा ने कसम ली थी टू प्रोटेक्ट, टू प्रोटेक्ट यानी रक्षा करने की, ठीक है, एनीवन किसी की भी। तो भाई उन्होंने ऐसा, उन्होंने शपथ लिया था कि मैं किसी की भी रक्षा करूंगा। Who took his shelter, who जो, हु यानी कौन भी होता है, जो भी होता है, जो टुक यानी लेगा, टेक यानी लेना, टेक का पास्ट टेंस टुक होता है, जो लेगा हिस यानी उसकी, शेल्टर यानी शरण या फिर आश्रय, रुकने की जगह को शेल्टर बोलते हैं, शरण आश्रय इसका मतलब होता है। तो जो उसकी शरण लेगा या शरण में आएगा उसकी वो क्या करेगा, रक्षा करेगा। तो ये देखिए क्लियर हो गया, उसका आश्रय लेगा उसकी वो रक्षा करेगा, एनीवन कोई भी, तो उसका टू प्रोटेक्ट यानी रक्षा करना। क्लियर हो रहा है हर सेंटेंस का वर्ड, हर मीनिंग का वर्ड, सॉरी हर वर्ड का मीनिंग, तो प्लीज आप लाइक कर देंगे। Shibi Rana hid the dove, Shibi Rana क्या किया, हिड। अब बहुत सारे बोलेंगे सर हाइड क्यों नहीं लिखा है यहाँ पे, हिड क्यों लिखा हुआ है, ई लिखना भूल गया क्या? मैं सही बता रहा हूँ, मुझे भी जब मैं जब मैं स्टार्ट करता था इंग्लिश सीखना तो मुझे भी नहीं पता था, मैं भी सोचता था मिस्टेक बाय मिस्टेक यहाँ पे ई हट गया होगा, हाइड होता है, हाइड यानी छिपना होता है। ये हिड क्या चीज होता है, तो भाई आपको बता दूं हाइड का जो सेकंड फॉर्म होता है ना, पास्ट टेंस हिड होता है, हाइड हिड यानी हाइड यानी छिपना, एच आई डी हाइड यानी छिपना, और उसी का पास्ट टेंस हिड होता है यानी छिपा। तो देखिए Shibi Rana hid the dove, तो शिबी राणा ने क्या किया, कबूतर को क्या कर दिया, हिड यानी छिपाया। कहां छिपाया, इन हिज लैप, अपने, ठीक है, गोद में। हिस यानी उसके भी होता है, और हिस को हम स्टोरी में अपने के लिए भी यूज करते हैं, अपने के लिए ऐसे हिस बोल देते हैं, ठीक है, उसने अपने ऐसे टाइप से बात करते हैं, अपने गोद में छिपाया, लेकिन हिस यानी उसके ऐसे होगा। हम क्या बोलेंगे, राजा ने उसके गोद में छिपा लिया, लेकिन हम राजा की तरफ से बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, राजा ने अपने गोद में छिपा लिया। तो भाई हिस के लिए आपको बता देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ, उसके या फिर हम अपने के लिए भी हिस का यूज करते हैं, ठीक है। अब क्लियर हो गया यहाँ तक। अब उसने छिपा लिया भाई, तो हिड यानी छिपाया। When the eagle saw this, जब, व्हेन यानी जब, द ईगल बाज ने क्या किया, सॉ देखा, दिस यानी ये, ठीक है, जब बाज ने ये देखा, ही सेड उसने कहा, ओ किंग हे राजा, you have hidden my prey, you have, यहां पर भी हैव के साथ हिडन थर्ड फॉर्म लगा है, वहां पे हैड के साथ थर्ड फॉर्म लगा था, तो चुका था, लिया था, दिया था, लेकिन हैव के साथ थर्ड फॉर्म होगा तो चुका है, लिया है, है ना, दिया है, ऐसे यूज होगा, है है जुड़ जाएगा। तो देखिए, हे राजा, यू हैव हिडन, आपने छुपा दिया है, क्लियर हो गया, आपने छुपा दिया है, यही पे ऐसे होगा, यू हैड हिडन तो आपने छुपा दिया था या आपने छुपा दिया, ऐसे यूज होगा। तो क्लियर हो गया।
You have hidden my prey, आपने छुपा दिया है, माई यानी मेरे, प्रे, प्रे यानी क्या होता है, ये प्रार्थना करने वाला प्रे नहीं है, प्रे यानी होता है शिकार, आपने मेरा शिकार छुपा दिया है। भाई आपको ऐसे लगता होगा कि भाई बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बाज से मतलब उस, उस कबूतर को बचा लिया, लेकिन आप देखेंगे भाई ये समझ लीजिए ऐसे भी तो हो सकता है कि उसे पाप लगे, क्योंकि भाई बाज का वो, वो निवाला है, उसका खाना है और उससे उसका खाना छीन रहा है, तो उसका जान बचा रहा है। हो सकता है बाज के बच्चे भूखे हो या फिर बाज भी मरने की स्थिति में हो, उसका वो निवाला है। तो भाई ये बहुत असमंजस की स्थिति हो जाती है कि हम इसे बचाएं कि उसे बचाएं। बहुत बार आपने देखा होगा मकड़ी किसी मक्खी को, यानी मक्खी जाल में फंसी हुई है, मकड़ी उसको खाने के लिए खींच रहा है, तो आप सोचते हो कि यार मक्खी को मैं हटा देता हूँ, या कई बार हटा भी देते हो और खुश हो जाते हो कि हाँ मैंने मक्खी, म-, मक्खी का जान बचा लिया है ना, और मकड़ी से मैंने मक्खी की जान बचा ली। लेकिन आप ये भी तो सोचो कि भाई उसका तो वो खाना है, बेचारे मकड़ी क्या करेगी, वो तो दाल भात चावल खाते नहीं है। तो बहुत बुरी स्थिति में फंस जाते हैं, मैं भी फंस गया था। तो मैं भगवान से क्षमा प्रार्थना मांग लेता हूँ कि भगवान क्षमा करे, जैसे आपकी जो चल रही है, मतलब जो आपने बनाया हुआ है ये चेन सिस्टम, उसे चलने दीजिए, उसमें मैं बीच में अड़ंगा नहीं डालने वाला, ठीक है। तो आप लोग भी ऐसे कर सकते हैं, या आपकी जो मर्जी। प्लीज लीव द डव, ठीक है, प्लीज कृपया, लीव, लीव यानी होता है छोड़ना, ठीक है, कृपया लीव द डव यानी कबूतर को छोड़ दो। भाई सीधी सी बात है, मेरा शिकार है, छोड़ दो। And let me satisfy my hunger, और लेट मी यानी मुझे करने दो, लेट मी यानी कुछ चीज करने दो, सेटिस्फाई यानी होता है संतुष्ट, ठीक है, मुझे संतुष्ट करने दो, माई यानी मेरी, हंगर यानी भूख, मेरी हंगर संतुष्ट करने दो यानी मेरी भूख मिटाने दो, ठीक है, सेटिस्फाई माई हंगर यानी मेरी भूख मिटाने दो, भूख शांत करने दो, ऐसे बोल सकते हैं। तो भाई ऐसे ऐसे डव ने, सॉरी उस ईगल ने कहा राजा से, मेरा शिकार छोड़ दो। अब राजा देखिए परेशानी में पड़ गए। The king wanted to protect the dove, राजा चाहते थे, वांट यानी चाहना, ईडी जुड़ गया है, पास्ट टेंस हो गया, वांटेड चाहते थे, पास्ट टेंस में वांटेड हो गया। राजा चाहते थे टू प्रोटेक्ट यानी रक्षा करने की, रक्षा करने के लिए, प्रोटेक्ट यानी रक्षा करना, द डव कबूतर की रक्षा करना चाहते थे, बट लेकिन at the same time, at the same time यानी उसी समय, ठीक है, वो एक तरफ तो रक्षा करना चाहते थे और एक तरफ यानी उसी समय वो क्या करना चाहते थे, he did not want to deprive the eagle of his prey, he did not want, वो नहीं चाहता था, वो नहीं चाहता था, तो कुछ चीज नहीं करना चाहता था, तो हम डिड नॉट का यूज करते, वांट यानी चाहना, डिड नॉट निगेटिव सेंटेंस बन जाता है पास्ट इंडेफिनिट टेंस में, ठीक है। और उसी समय वो क्या करना नहीं चाहता था, टू डिप्राइव, ठीक है। अब डिप्राइव का मतलब क्या होता है, वंचित करना, वो वंचित करना नहीं चाहता था the eagle to his prey, eagle को, बाज को, और सॉरी ऑफ हिज प्रे यानी उसके शिकार के, ठीक है, शिकार के लिए ईगल को वंचित नहीं करना चाहता था। वंचित, वंचित अब एकदम हिंदी है, वंचित यानी क्या होता है कि उसको मतलब उसके बिना, है ना, उसके बिना नहीं रहने देना चाहता था, यानी उससे दूर नहीं करना चाहता था। तो वंचित को एकदम नॉर्मल शब्द में समझाऊं तो दूर नहीं करना चाहता था ऐसे, ठीक है, क्लियर हो गया। अब फिर क्या हुआ भाई, समझ आ गया आपको? नहीं, उसे मा, उसे मा, मरवाना चाहता था कि कबूतर भी ना मरे और इसका शिकार भी ना जाए। फिर क्या हुआ, he offered to give the eagle, ठीक है, उसने, वह भी होता है, उसने भी होता है, उसने ऑफर्ड, ऑफर्ड करना यानी क्या होता है, प्रस्ताव देना, पेशकश करना, ठीक है। उसने क्या किया, प्रस्ताव किया, प्रस्ताव दिया, टू गिव यानी देने की, क्या देने की, द ईगल यानी ईगल को, बाज को क्या देने का प्रस्ताव दिया, देखिए पेशकश की, the same amount of meat in return, same amount यानी उसी मात्रा में, उतनी ही मात्रा में, तो उसे सेम अमाउंट बोलते हैं, उतनी ही मात्रा में, कितना, of meat in return, of meat यानी मांस का, ऑफ मीट यानी मांस का, इन रिटर्न यानी बदले में, इन रिटर्न यानी बदले में। तो उसने बोला कि भाई जितना कबूतर का साइज है ना उतना ही मांस मैं आपको दूंगा, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ उसके बाद, द ईगल डिमांडेड, ठीक है, flesh from the king's right thigh. अब जो बाज ने क्या किया, डिमांडेड, डिमांड यानी मांग करना, डिमांडेड यानी मांग किया, ठीक है, पास्ट टेंस में आपको बताया था ईडी वाला, सीधी सी बात है। तो अब ईगल ने मांग की, बाज ने क्या मांग की, देखिए फ्लैश, फ्लैश यानी भी मांस होता है, मीट यानी मांस पड़े, फ्लैश यानी भी मांस होता है। फ्लैश फ्रॉम यानी से, कहां से, द किंग्स राइट थाई, राजा के, अपॉस्ट्रोफी काकी के, राजा के, राइट यानी दायां, ठीक है, थाई यानी होता है जांग या फिर जंगा, जंगा, ठीक है, आप समझ गए, जांग तो आप सभी जानते हो। तो उसके दाएं जंघे से, है ना, वो मांस लेने की डिमांड की कि भाई मुझे आपके दाएं जंघे से ही मांस चाहिए और किसी जानवर का नहीं चाहिए। आप देखो क्या हो गया, ऑन द कंडीशन, ऑन यानी पर, द कंडीशन यानी क्या होता है, कंडीशन होता है शर्त, ठीक है, शर्त जिसे कहते हैं, शर्त पर, कौन से शर्त पर, देखिए दैट की not a tear should fall from his eye while his thigh is, अब आगे बता दूंगा, कट, ठीक है, यहां तक के देखिए। अब कौन सा शर्त रखा कि भाई आपके राइट थाई से तो मुझे मांस चाहिए, लेकिन एक शर्त भी रख रहा है, कंडीशन क्या रख रहा है देखिए, कि दैट यानी कि नॉट अ टीयर, एक भी आंसू नहीं, नॉट यानी नहीं, शुड यानी चाहिए, तो एक भी आंसू नहीं चाहिए, क्या नहीं चाहिए, फॉल, फॉल यानी गिरना। तो पूरा मतलब क्या हो गया कि उसने शर्त रखा कि एक भी आंसू नहीं गिरनी चाहिए, फ्रॉम हिज आई, फ्रॉम यानी से, हिज यानी उसके, आई यानी आंख, उसकी आंख से एक भी आंसू नहीं गिरनी चाहिए।
While his thigh stuck, while यानी होता है कट, वाइल यानी होता है दौरान, हिज थाई उसकी जांग इज कट यानी कटती है, ठीक है। तो भाई आपको पूरा सरदा समझ आ गया कि भाई जब उसकी जांग कटती है या कटेगी तो क्या होगा, उसके आंख से एक भी आंसू नहीं आनी चाहिए। तो वाइल यानी दौरान, किस दौरान, उसके जांग कटने के दौरान उसकी आंख से आंसू नहीं आनी चाहिए। अब देखिए कितना बड़ा शर्त है, उसके पैर से उसको जांग से मांस भी चाहिए और बोलता है आंसू भी नहीं आना चाहिए, तो ये तो बहुत बड़ा धर्म संकट है। फिर क्या हुआ देखिए, द किंग थॉट, राजा ने सोचा, थिंक यानी सोचना, थिंक का पास्ट टेंस सोचा, दैट की कटिंग अवे, ये कटिंग एक साथ है, ठीक है, कटिंग अवे, कटिंग अवे यानी होता है काट कर अलग करना, उसे कटिंग अवे बोलते हैं। अ लिटिल एक छोटा सा फ्लैश यानी एक छोटा सा मांस का टुकड़ा समझ लीजिए, फ्रॉम हिज बॉडी उसके शरीर से, उसके, उसके शरीर से यदि छोटे थोड़ा सा मांस, मांस यदि क्या होता है निकाल भी लेते हैं, ठीक है, चला भी जाता है, तो क्या होगा देखिए, वुड नॉट किल हिम, उसे नहीं मारेगा, ठीक है, वुड नॉट किल यानी उसे नहीं मारेगा, उसकी जान नहीं लेगा। तो लेगा देगा ये तो आपका फ्यूचर टेंस का सेंटेंस हो गया, तो विल कहाँ है सर, तो हम विल की जगह वुड का यूज करते हैं। जब पास्ट टेंस का कोई सेंटेंस है, हम कुछ पास्ट टेंस की कहानी पढ़ रहे हैं, उस कहानी में ऐसे बोल रहे हैं कि ऐसे नहीं होगा, वैसे नहीं जाएगा, वैसे नहीं खाएगा, तो वहाँ पे गागी गे आ रहा है, तो हम वहाँ पे विल की जगह वुड का यूज करते हैं, विल वुड नॉट, ठीक है, विल की जगह वुड का यूज होता है। तो उसकी जान नहीं जाएगा, भाई थोड़ा सा मांस ही चले गया तो मेरा जान तो नहीं जाने वाला, और उसका जान भी बच जाएगा। और देखिए क्या लिखा हुआ उसके बाद, एंड द डव वुड, और ठीक है कबूतर, वुड ऑल्सो, वुड यानी होगा, क्या होगा, ऑल्सो बी सेव्ड यानी वो भी बी सेव्ड, ठीक है, वुड बी सेव्ड का यूज करते हैं हम, कब करते हैं, होगा, वो भी सुरक्षित हो जाएगा, इस प्रकार का यूज। तो यहाँ पर भी वुड का यूज किए हैं क्योंकि फ्यूचर टेंस वाली बात हो रही है ना, अभी सेव नहीं होगा, वो भी सेव हो जाएगा, हो जाएगा, होगा। तो देखिए गागी गे आ रहा है इसलिए हम वुड का यूज कर रहे हैं। तो क्लियर हो गया ना, मुझे ना मेरी जान जाएगी और कबूतर भी सेव हो जाएगा। एट द सेम टाइम है ना, उसी समय, ठीक है। फिर क्या हुआ देखिए, सो ही अग्रीड, तो उसने सहमति दी, अग्रीड यानी सहमत हो गया, ठीक है, yes I agree with you, हाँ मैं आपसे सहमत हूँ, वही सहमति को अग्रीड बोलते हैं, ठीक है। द डव वॉज प्लेस्ड, ठीक है, कबूतर को वॉज प्लेस्ड यानी रखा गया, प्लेस करना रखना, कहीं पे रखा गया, कहाँ रखा गया, ऑन वन साइड, ऑन यानी पर, वन साइड यानी एक तरफ, एक तरफ रखा गया, ऑफ अ बैलेंस, ठीक है, अ बैलेंस यानी क्या होता है, ऑफ यानी के, अ बैलेंस यानी एक तराजू, बैलेंस यानी संतुलन भी होता है, बैलेंस यानी तराजू भी होता है, तो एक तराजू के एक तरफ, ठीक है, कबूतर को रखा गया था या रखा गया ऐसे बोल सकते हैं। अब क्लियर हो गया, फिर क्या होगा देखिए, एंड द किंग्स फ्लैश, और ठीक है द किंग्स फ्लैश यानी राजा के मांस को, ऑन द अदर, ऑन यानी पर, द अदर यानी दूसरे। अब दूसरे क्या हो गया, यानी एक साइड में कबूतर को और ऑन द अदर यानी दूसरे साइड। तो हम ऑन द अदर लिखें तो उसका मतलब क्या होगा, दूसरे तरफ, तराजू के दूसरे पलड़े पर, सीधी सी बात है भाई, तभी तो वजन पता चलेगा ना, same amount. But no matter how much, आगे पढ़ते हैं, बट नो मैटर यानी, वैसे तो नो मैटर यानी नो कोई मामला नहीं, मैटर यानी मामला होता है, लेकिन इसका और क्या मतलब निकाल सकते हैं, लेकिन कोई मतलब नहीं, ऐसे भी इसका मतलब निकाल सकते हैं, लेकिन कोई मतलब नहीं, हाउ मच कितना भी, हाउ मच यानी कितना भी, फ्लैश यानी मांस, कितना भी मांस, वॉज एडेड यानी उसमें क्या किया गया, एडेड यानी जोड़ा गया, मिलाया गया, रखा गया, तो हम एडेड बोलेंगे। और उसमें बहुत सारे मांस उसका काट काट के रखते जाते थे, लेकिन कोई मतलब नहीं होता था। The dove was always heavier, ठीक है, तो डव कबूतर, वॉज यानी था, ऑलवेज यानी हमेशा, हेवियर यानी भारी, तो कबूतर हमेशा भारी होता था, यानी उसका वजन ज़्यादा ही होता था। हेवियर यानी भारी, बहुत ज़्यादा भारी को हेवियर बोलते हैं, हमेशा भारी होना। तो भाई वो छोटा सा कबूतर था, लेकिन कितना भी मांस रखते थे, कबूतर का पलड़ा ही हमेशा भारी रहता था, और राजा का मांस धीरे धीरे काटते जाते थे। फिर क्या हुआ देखिए, अब क्या हुआ देखिए, बस एंडिंग है, थोड़ा सा बचा हुआ है। A small tear appeared in the king's left eye. The small, sorry, a small tear यानी एक छोटी सी आंसू, यानी आंसू की एक छोटी सी बूंद ऐसे बोल सकते हैं, थोड़ी सी आंसू उस स्मॉल टीयर में, लेकिन थोड़ी सी आंसू अपीयर्ड, अपीयर्ड यानी होता है दिखा, ठीक है, वो हम किसी को बोलते हैं अपीयर्ड यानी होता है दिखना, ठीक है, अब वहां पे प्रकट होना, दिखना, उसे अपीयर्ड बोलते हैं। आंसू क्या हुआ, वहां पे प्रकट हुआ यानी दिखा, in the king's left eye, in यानी में, द किंग्स राजा के बाएं आंख में, ठीक है, थोड़ा सा आंसू दिखा। व्हेन द ईगल, जब बाज ने क्या किया, बाज ने कन्फ्रंट हिम, सॉरी हाँ कन्फ्रंटेड हिम, कन्फ्रंटेड का मतलब क्या होता है, कन्फ्रंटेड का मतलब होता है, हम इसे क्या बोल सकते हैं कि जब उसने उसका विरोध किया तो उसे हम कन्फ्रंटेड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कन्फ्रंटेड। तो उसने क्या किया, विरोध किया, हिम यानी उसका, कि भाई आपने तो बोला था, हमने तो बोला था, शर्त रखी थी, आपकी आंखों से आंसू नहीं आना चाहिए, अगर आंसू आया तो मांस फिर मैं यूज़ नहीं करूंगा। अब देखो काट भी लिया, अब यूज़ नहीं करेगा तो क्या मतलब दिया। अब देखिए क्या बोलते हैं, अब राजा देखिए कितना अच्छा उन्होंने जवाब दिया। द किंग एक्सप्लेन दैट, राजा ने एक्सप्लेन यानी होता है व्याख्या करना, विवरण देना, बात को अच्छे से समझाना, उसे एक्सप्लेन बोलते हैं। राजा ने एक्सप्लेन किया, बताया कि दैट यानी कि the left eye was sad, बायां आंख उदास था। क्या था बायां आंख? उदास था, बिकॉज क्योंकि no flesh had been taken from the left thigh. तो अब इसका मतलब क्या होगा, बायां आंख मेरा उदास था क्योंकि no flesh had been taken यानी कोई मांस है ना, कोई भी मांस है ना, मांस का थोड़ा सा भी टुकड़ा, कोई भी मांस हैड बीन टेकन यानी लिया गया, तो नो लिखा हुआ है तो नहीं लिया गया। तो बायां आंख क्यों उदास है? क्योंकि मांस का टुकड़ा नहीं लिया गया, ठीक है, from the left thigh, from यानी से द लेफ्ट थाई यानी बाएं जंघे से। भाई बायां आंख इसलिए रो रहा है कि आप जितना भी मांस ले रहे हो, सेक्रीफाइस कर रहे हो, वो सब राइट, राइट थाई से ही कर रहे हो, और हमारे तरफ से कुछ हमको पुण्य कमा रहे दे ही नहीं रहे हो, आप सब राइट तरफ से ही ले रहे हो, इसलिए लेफ्ट आई में आंसू आया है। देखिए कितना दिमाग से बोल रहा है, ऐसा तो होगा नहीं, लेकिन बहुत अच्छा दिमाग लगाया और बोल रहे भैया मेरा बायां आंख इसलिए रो रहा है क्योंकि उसे दान करने नहीं मिल रहा है, केवल राइट साइड से ले रहे हो, इसलिए उसमें आंसू आए। देखिए कितनी अच्छी बात बोली। एट दिस, एट दिस यानी इस बात पर, इस पर ऐसे लिखा, लेकिन इस बात पर ऐसे बोल सकते हैं, इस पर the eagle and the dove vanished, ठीक है, द ईगल बाज और द डव जो कबूतर था वैनिश्ड, वैनिश्ड यानी ऐसे तो होता है धुल जाना, ठीक है, धुल गए। अब धुल गए तो नहीं बोल सकते, अब इसे हम क्या बोल सकते हैं, गायब हो गए, अदृश्य हो गए, ठीक है, तो उसे हम वैनिश बोलते हैं भाई, क्योंकि वो देवता थे और वो लोग क्या करे थे, परीक्षा लेने के लिए, टेस्ट लेने के लिए ईगल और डव बन के आए थे, इसलिए वो वहां से क्या हो गए, अंतर्ध्यान हो गए, जिसे हम क्या बोलते हैं, वैनिश्ड हो गए, गायब हो गए, ठीक है, अदृश्य हो गए, और वहां से वो गायब हो गए। फिर क्या हुआ देखिए, बस सीधी सी बात है, यहाँ तक एंड हो जाती है। Shibi Rana had pass the test, तो जो शिबी राणा थे हैड पास, यानी आप सभी को पता है हैड के साथ पास मैंने आपको बताया है, पास कर लिया था, उत्तीर्ण कर लिया था, द टेस्ट परीक्षा पास कर ली थी, एंड और the gods blessed him, the gods देवताओं ने क्या किया, ब्लेस्ड आशीर्वाद दिया, ब्लेस्ड यानी आशीर्वाद, ब्लेस्ड यानी आशीर्वाद दिया, पास्ट हिम यानी उससे, ठीक है, और उस राजा को सभी देवताओं ने आशीर्वाद दिया, क्योंकि भाई देखिए अपनी उन्होंने क्या किया, चाहे तो बात रखी बाज की परीक्षा, क्योंकि भाई अपनी बात पे वो क्या रहते थे, अटल रहते थे, हमने आप पहले ही पढ़ा है, और उन्होंने जो कहा था वो करके दिखाया, उसके राइट आई से लेकिन आंसू नहीं आया, लेफ्ट से आया। तो उन्होंने बहुत अच्छी बात कही कि भाई सब दान आप राइट से ही ले रहे हो और लेफ्ट से कुछ नहीं। तो देखिए देवता, देवता भी खुश हो गए। तो भाई आप सभी के भी कुछ भी नियम रहते होंगे, ईमानदारी है, है ना, किसी की मदद करना, सच बोलना, जो भी आप में क्वालिटी है उसे आप मेंटेन रखें हमेशा। भगवान भी ठीक है उसका क्या करते हैं, आदर करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, वो भी आपकी हमेशा सहायता करेंगे। भले हो सकता है कुछ परेशानी आए उस समय, इनको भी बहुत परेशानी हुई, उनके शरीर से मांस निकाला गया, लेकिन वो अपने बात पे अडिग रहे, अपने बात से नहीं हटे, जिससे देवता उनसे खुश हो गए, देवता जो थे, और उन्हें ब्लेसिंग दी, आशीर्वाद दी। सीधी सी बात ये आशीर्वाद दिया तो फिर उनका जो मांस वगैरह था वापस आ गया होगा। तो ये थी आज की स्टोरी। आप बताएंगे कि आपको कैसा लगा, समझाने के तरीका पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। इसका स्क्रीनशॉट यूट्यूब कम्युनिटी में भी दे दूंगा, इसके अलावा आपको मेरे फेसबुक पेज में भी मिल जाएगा। तो प्लीज़ लाइक कमेंट तो आप ज़रूर कर दिया करें, थोड़ा सा मुझे अच्छा लगता है, मैं मेहनत करता हूँ इतना ज़्यादा, मुझे बस कुछ नहीं चाहिए आप लोग से, एक लाइक या फिर कमेंट चाहिए बस, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।